Hello everyone, hope you are all fine. So hope सब अच्छे से होंगे। सो, हमने जो साइंस पोर्शन में जो एमसीक्यू सीरीज स्टार्ट की थी उसका हमने ऑलरेडी पा, पार्ट फर्स्ट सेकंड जो था न्यूट्रिशन इन टाइप्स वो अपलोड कर दिए एमसीक्यूज, और आज हम उसी के आ, दूसरा जो टॉपिक है RESPIRATION IN PLANT, इस पे टॉप बेस्ट थर्टी MCQs को डिस्कस करेंगे जो प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं, डिफरेंट एग्जाम में पूछे गए हैं। सो यहाँ से आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक एमसीक्यू सेशन में आप सारा रिवाइज कर पाओगे। सो, आपके जो कमिंग एग्जाम्स है, जैसे हम Supervisor की बात करें तो वहाँ पे ये टॉपिक मेंशन आपको RESPIRATION IN PLANT, respiration, transportation, ये चीज़ें वहाँ पे मेंशन है। टॉपिक वाइज हम इस पर MCQs प्रैक्टिस करेंगे जो प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं। सो, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है ये सेशन। सो स्टार्ट करते हैं हम डायरेक्ट इस टॉपिक पे आते हैं। So RESPIRATION IN PLANT. सो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ हमारे पास यहाँ पे है, what is meant by cellular respiration. Cellular respiration क्या होती है? देखो सेलुलर रिस्पायरेशन किसे कहते हैं। सिंपल, ब्रेकडाउन ऑफ वाटर का ब्रेकडाउन होना, एयर का to consume energy, food material का ब्रेकडाउन होना और उससे एनर्जी का निकलना, breakdown of soil to release energy. So simple सा है, जब आपने रिस्पायरेशन टॉपिक पढ़ा होगा तो आप आसानी से इसका जवाब दे सकते हो। रिस्पायरेशन, सेलुलर रिस्पायरेशन क्या होती है? देखो सेलुलर रिस्पायरेशन का मतलब ये है कि जिसमें आपका फूड जो होती है आपकी, ये जो फूड होती है ये ब्रेकडाउन हो जाती है और इससे आपको क्या मिलती है, इससे आपको एनर्जी मिलती है। इससे क्या मिलती है? एनर्जी मिलती है। उसे ही हम बोलते हैं सेल्यूलर रिस्पायरेशन, जो सेल्स के अंदर होती है, विद इन द सेल्स ये चीज़ होती है और वहाँ पे एनर्जी निकलती है और फिर बाद में उस एनर्जी से एटीपी एडिनो ट्राइफॉस्फेट जो होता है वो सिंथेसाइज होता है प्लांट के अंदर, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। सो इसका आंसर रहेगा हमारे पास breakdown of food material into and to release energy, C part. Next question पे आते हैं, Where does the photosynthesis take place in the eukaryotes? Eukaryotes क्या होता है? सबसे पहले आपको पता होना चाहिए यूकैरियोट्स किन को बोलते हैं। देखो यूकैरियोट्स हमारे पास वो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो जिनके अंदर वेल डिफाइंड न्यूक्लियस होगा, जिनके सेल के अंदर वेल डिफाइंड न्यूक्लियस होगा, जहाँ पे न्यूक्लियस अच्छे से आपको दिखेगा जिन सेल्स में, उस उनको हम यूकैरियोट्स बोलते हैं। जैसे हम आम ह्यूमन बींग्स हैं, प्लांट्स हैं। जो प्रोकैरियोट्स क्या होते हैं, प्रोकैरियोट्स में वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता, उन्हें प्रोकैरियोट्स बोलते हैं, जिसमें बैक्टीरियाज वगैरह आ जाते हैं, जिसमें अच्छे से न्यूक्लियस नहीं दिखता।
सो यूकैरियोट्स के अंदर जो फोटोसिंथेसिस होती है वो किस वाले ऑर्गेनेली में होती है? क्या वो माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, क्या वो, अ, साइटोप्लाज्म में होती है, क्लोरोप्लास्ट में होती है या वैक्यूल्स के अंदर होती है? देखो माइटोकॉन्ड्रिया को तो power house of the cell बोलते हैं, जहाँ पे, अ, एनर्जी जो होती है वहाँ से मिलती है। साइटोप्लाज्म तो नहीं होता है, क्लोरोप्लास्ट या वैक्यूल्स। सो इसका आंसर हमारे पास रहेगा क्लोरोप्लास्ट, क्योंकि जो फोटोसिंथेसिस होती है वो क्लोरोप्लास्ट जो होता है लीफ के अंदर वहाँ पे होती है। वहाँ पे क्या होता है कि, अ, ब्रेकडाउन होता है कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स का और वहाँ पे एनर्जी निकलती है। फिर वो, अ, एनर्जी जो होती है वो साइटोप्लाज्म में ये सारी चीज़ें होती हैं और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होती हैं। लेकिन फोटोसिंथेसिस यहाँ पे, अ, फूड का बनना प्लांट के लिए वो सारा क्लोरोप्लास्ट में होता है जो कि लीफ के अंदर होते हैं। सो आंसर रहेगा हमारे पास सी पार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, the breakdown of which of the following bonds lead to energy. कौन से बाउंड्स का ब्रेकडाउन होना और उससे एनर्जी का निकलना, क्या वो फॉस्फोरस फॉस्फोरस बाउंड ब्रेक होता है, कार्बन कार्बन, नाइट्रोजन नाइट्रोजन या सल्फर सल्फर बाउंड ब्रेकडाउन होता है। सो उसमें हमारे पास आंसर रहेगा सी सी। जो कार्बन कार्बन बाउंड होता है वो ब्रेकडाउन होता है और एनर्जी निकलती है। ये चीज़ याद रखना, क्योंकि कार्बन कार्बन बाउंड एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होता है हमारे पास, तो ऑक्सीडेशन की मदद से सेल के अंदर क्या होता है, उस से कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ एनर्जी निकलती है वहाँ पे, और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं रिस्पायरेशन। यही तो रिस्पायरेशन है, जहाँ पे कार्बन कार्बन बाउंड जो होता है एक कॉम्प्लेक्स होता है हमारे पास, ठीक है ना। ये कंपाउंड ब्रेकडाउन होता है और with the help of oxidation, oxygen की मदद से, और वो सारा प्रोसेस सेल के अंदर होता है और उससे एक कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ एनर्जी निकलती है और उस प्रोसेस को हम रिस्पायरेशन बोलते हैं। सो आंसर रहेगा सी पार्ट। सो नेक्स्ट हमारे पास four, fourth, which of the following compounds not oxidise to release energy. इनमें से कौन से कंपाउंड्स हैं उनकी ऑक्सीडेशन नहीं होती, एनर्जी नहीं निकलती है, कौन सा कंपाउंड है हमारे पास? सो, हमारे पास देखो प्रोटीन्स जो होते हैं वो भी ब्रेक डाउन होकर एनर्जी देते हैं, फैट्स वहाँ से भी एनर्जी मिलती है, कार्ब्स आप लेते हो कार्बोहाइड्रेट्स उनसे भी एनर्जी मिलती है, डीएनए नहीं आएगा इसका आंसर। सो आंसर रहेगा डीएनए, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड। तो ये एक एनर्जी आपको प्रोवाइड करता है। डीएनए जो होता है आपका जेनेटिक मटेरियल होता है, इट्स नॉट ए, इससे कोई एनर्जी तो नहीं मिल सकती। हाँ, प्रोटीन खाओगे उससे ब्रेकडाउन होके तो एनर्जी मिलेगी, फैट से, कार्बोहाइड्रेट से। सो आंसर रहेगा डी पार्ट।
नेक्स्ट हमारे पास फिफ्थ क्वेश्चन है, Which of the following is used as a precursor for the biosynthesis of the molecules? देखो बायोसिंथेसिस ऑफ द अदर, दूसरे मॉलिक्यूल्स की बायोसिंथेसिस के लिए एक प्रिकर्सर का काम कौन करता है यहाँ पे? क्या वो फॉस्फोरस सबस्ट्रेट होता है, nitrogen substrates, carbon skeleton, sulphur skeleton? So हमारे पास क्या आंसर रहेगा? सो हमारे पास आंसर रहेगा कार्बन स्केलेटन। देखो क्या होता है, कार्बन स्केलेटन से एक प्रिकर्सर का काम करते हैं for the biosynthesis of other biomolecule. दूसरे बायोमोलिक्यूल्स के बनने में कार्बन जो होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि ये ऑक्सीडेशन जो होती है कार्बन, अ, स्केलेटन की, इससे क्या होता है, जब कार्बन की ऑक्सीडेशन होगी तो एटीपी बनेगा, ठीक है ना। जो एटीपी कहाँ पे स्टोर रहेगा, वो सेल के अंदर स्टोर रहेगा, बाद में उसे एज ए यूटिलाइज किया जाएगा एनर्जी के लिए फॉर डिफरेंट प्रोसेसेस जो ऑर्गेनिजम्स के अंदर होते हैं उसके लिए यूज़ किया जाएगा। तो कार्बन एक अहम रोल अदा करता है दूसरे बायोमोलिक्यूल्स को बनने में। सो आंसर रहेगा सी पार्ट। सो नेक्स्ट सिक्स्थ हमारे पास क्वेश्चन है यहाँ पे, which of the following gases do not do plants required for the respiration. देखो रिस्पायरेशन जब होती है, फूड का ब्रेकडाउन होके एनर्जी निकलना, उसे रिस्पायरेशन बोलते हैं। उसके लिए कौन सी गैसेस प्लांट्स को चाहिए होती हैं? देखो प्लांट को कौन सी गैस इनमें से चाहिए होती है। देखो प्लांट को, देखो ऑक्सीजन, क्या प्लांट को ऑक्सीजन चाहिए होता है? बिल्कुल हाँ, ऑक्सीजन चाहिए होता है। अ, which of the following gas does the plant do the plant require for the respiration? बिल्कुल ऑक्सीजन उसको चाहिए होता है हमारे पास। कार्बन डाइऑक्साइड नहीं, नाइट्रोजन नहीं, वाटर नहीं, हमारे पास ऑक्सीजन जो होता है ये गैस चाहिए होती है, क्योंकि प्लांट जो होता है उसको कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ये चीज़ याद रखना। और नाइट्रोजन या water vapours for the respiration उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। जैसे ह्यूमन बींग्स की अगर बात करें ना, तो, अ, ह्यूमन बींग्स की तरह जो प्लांट्स होते हैं ना, उनको भी ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है, ऐसी बात नहीं होती, उनको भी ज़रूरत पड़ती है फॉर डिफरेंट, जैसे रिस्पायरेशन कैरी करनी होगी ताकि बाद में उससे क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड वो रिलीज़ कर पाएँगे। तो इट इस दो फोटोसिंथेसिस ही एक ऐसा प्रोसेस होता है दैट रिक्वायर्स कार्बन डाइऑक्साइड, जिसमें उसको कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए होता है और वहाँ पे वो रिलीज़ करता है ऑक्सीजन वेरी लार्ज अमाउंट में। फोटोसिंथेसिस की बात कर रहा हूँ, वहाँ पे इसको कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए होता है, फिर ऑक्सीजन रिलीज करता है। लेकिन हाँ, रिस्पायरेशन की बात करें तो वहाँ पे प्लांट को ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है ताकि ब्रेकडाउन ऑफ फूड को वहाँ से एनर्जी मिलेगी उसको।
उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास लेंटिकल्स क्या होता है, व्हाट आर लेंटिकल्स? क्या ये opening on the surface of bark, छिलके के ऊपर छोटे छोटे सुराख होते हैं, या फिर रूट्स के ऊपर छोटे छोटे सुराख होते हैं, या पोर्स ऑन लीव्स के ऊपर होते हैं, या फिर स्टेम के ऊपर होते हैं। तो वो आपके पास है। ये जो लेंटिकल्स होते हैं हमारे पास, ये क्या होते हैं, जो छिलका होता है ना प्लांट का, उसके बार्क पे छोटे छोटे पोर्स को हम लेंटिकल्स बोलते हैं। तो आप बात करें अगर स्टेम के अंदर क्या होता है कि लिविंग सेल्स को ऑर्गेनाइज किया जाता है, थिन लेयर्स में ऑर्गेनाइज होते हैं इन्हें, यानी जो छिलका होता है बार्क, उसके नीचे जो लिविंग सेल्स हैं वो थिन लेयर्स में ऑर्गेनाइज किए जाते हैं और उसके अंदर कुछ ओपनिंग्स होती हैं जिनको हम लेंटिकल्स के नाम से जानते हैं, लेंटिकल्स। फिर क्या होता है कि जो सेल्स होते हैं इंटीरियर में वो अंदर वो डेड होते हैं, ओनली प्रोवाइड मैकेनिकल सपोर्ट, वो सिर्फ मैकेनिकल सपोर्ट वहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। तो ठीक है ना, याद रखना लेंटिकल्स क्या होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास है ग्लाइकोलिसिस इज आल्सो कॉल्ड, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन, ग्लाइकोलिसिस, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होना, ग्लाइकोलिसिस का दूसरा नाम क्या है? सो ग्लाइकोलिसिस का दूसरा नाम है ई एम पी पाथवेज, ठीक है ना। उसे E M, E M P pathway के नाम से क्यों जानते हैं? क्योंकि ग्लाइकोलिसिस को सबसे पहले डिस्कवर किया था तीन साइंटिस्ट ने, एक का नाम था E M B D N, Embden Meyerhof, M D Meyerhof, और तीसरे का नाम था परनास। इन तीनों ने ग्लाइकोलिसिस को पहले डिस्कवर किया था, इसीलिए इसको ई एम पी पाथवे भी बोलते हैं। ई से हो गया एमडन, पी से एम से हो गया हमारे पास मेयरहॉफ, एंड पी से हो गया परनास। तो तभी ई एम पी पाथवे भी इसे को बोलते हैं ग्लाइकोलिसिस को। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, क्योंकि इन तीनों साइंटिस्ट ने इसको डिस्कवर किया था। Next, which is considered as a universal pathway in the biological system. अगर बायोलॉजिकल सिस्टम की बात करें तो यूनिवर्सल पाथवे कौन है? क्या वो क्रेब्स साइकिल है, electron transport system, glycolysis, photooxidation? तो वो हमारे पास कौन सा है? ग्लाइकोलिसिस, सी पार्ट। इसे बायोलॉजिकल सिस्टम में यूनिवर्सल पाथवे कहा जाता है, क्योंकि ग्लाइकोलिसिस जो होता है ये पहला स्टेप होता है रिस्पायरेशन का, याद रखना। फर्स्ट स्टेप जो होता है, फर्स्ट स्टेप जो होता है रिस्पायरेशन का, हमें रिस्पायरेशन ही पढ़ रहे हैं ना टॉपिक, तो पहला स्टेप इसका होता है ग्लाइकोलिसिस, जो कि कहाँ पे होती है ग्लाइकोलिसिस? ये होती है सेल के साइटोप्लाज्म में, C Y T O P L A S M, cytoplasm. तो ये क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि ग्लाइकोलिसिस कहाँ पे होती है, किस पार्ट ऑफ द सेल में, साइटोप्लाज्म में, और इसे first step of the respiration कहा जाता है, क्योंकि ये यहाँ पे क्या होता है, पायरुवेट जो होता है वो बनता है यहाँ पे, इसीलिए इसको यूनिवर्सल पाथवे बायोलॉजिकल सिस्टम में कहा जाता है। इसमें क्या प्रोडक्ट बनता है? पायरुवेट, याद रखना, P Y R U V A T, pyruvate, याद रखना। तो कौन सा प्रोडक्ट बनता है? P Y R U T, pyruvate. So next question हमारे पास है, हाँ टेंथ क्वेश्चन हमारे पास क्या है? In glycolysis one molecule of glucose, glucose का एक मॉलिक्यूल जो होता है, ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल वो रिड्यूस्ड हो जाता है किसमें? ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक मॉलिक्यूल ग्लूकोज का रिड्यूस हो जाता है पायरुवेट में। पी why are you, मैंने अभी बोला था कि ग्लाइकोलिसिस में क्या बनता है? पायरुवेट बनता है। सो हमारा आंसर रहेगा बी पार्ट। तो one molecule of glucose is reduce to pyruvate, क्योंकि, अ, क्या होता है हमारे पास, अ, बहुत सारी एंजाइम्स और साइटोक्रोम्स जो होते हैं वो मिलते हैं, और, अ, ग्लूकोज जो होता है is the last reduce to the two molecules of pyruvic acid, क्योंकि ग्लूकोज से दो मॉलिक्यूल्स किसके बनते हैं? पायरुविक एसिड से, जो बाद में रिड्यूस्ड होता है माइटोकॉन्ड्रिया में, अ, in the form of, um, uh, Krebs cycle, क्योंकि ग्लाइकोलिसिस के बाद, अ, क्रेब्स साइकिल आती है ना, तो दो पायरुविक एसिड्स बनते हैं, ये चीज़ भी याद रखना। नेक्स्ट हमारे पास अलेवेंथ क्वेश्चन है, the net gain of ATP in glycolysis. Glycolysis के अंदर जो नेट गेन होता है एटीपी का, वो कितने एटीपी वहाँ पे वो गेन करता है? वहाँ पे एट एटीपीज। बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी कि net gain ATP adenosine triphosphate के कितने, अ, जो गेन अप करता है वो ग्लाइकोलिसिस में, वो एट मॉलिक्यूल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, अ, ट्वेल्थ क्वेश्चन है, name the protein that helps pyruvate. उस पायरुवेट को हेल्प करता है माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में जाने के लिए कौन सा प्रोटीन मदद करता है? क्योंकि ग्लाइकोलिसिस साइटोप्लाज्म में होती है, उसके बाद पायरुवेट बनता है, ये पायरुवेट अब माइटोकॉन्ड्रिया में जाएगा तो उसके लिए एक प्रोटीन वहाँ पे हेल्प करता है, उस प्रोटीन का क्या नाम है? उस प्रोटीन का नाम है ट्रांसपोर्ट प्रोटीन। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना कि पायरुवेट जो होता है उसे ट्रांसपोर्ट होना पड़ता है साइटोप्लाज्म से माइटोकॉन्ड्रिया में जाने के लिए, तो उसके लिए एक प्रोटीन मदद करता है, उसे ट्रांसपोर्ट प्रोटीन बोलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास थर्टीन क्वेश्चन, थर्टीन क्या है? The enzyme that serves as a connecting link between glycolysis और क्रेब्स साइकिल। देखो पहले ग्लाइकोलिसिस होगी साइटोप्लाज्म में, उसके बाद क्रेब्स साइकिल, क्रेब्स साइकिल ये कहाँ होती है? ये होती है माइटोकॉन्ड्रिया में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ें याद रखना, ये कहाँ पे होता है पूछ सकता है एग्जामिनर, ये कहाँ होता है? ये साइटोप्लाज्म के अंदर होता है।
तो इसको यहाँ से यहाँ पे जाने के लिए एक लिंक होता है इन दोनों के बीच में, वो लिंक कौन सी एंजाइम एक्ट करती है, तो वो हमारे पास बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक एंजाइम है जो एक्ट एज ए लिंक, उसे एसिटाइल कोएंजाइम ए कहा जाता है, सी पार्ट, जो कि ग्लाइकोलिसिस और क्रेब्स साइकिल के बीच में एक्ट एज ए लिंक का काम करता है। जो एसिटाइल कोएंजाइम ए है हमारे पास, और इसे दूसरे नाम से भी जाना जाता है, एक्टिवेटेड एसीटेट बोलते हैं इसे। तो ये बनता है किसकी वजह से, पायरुवेट जब किसके साथ मिलता है, सल्फर के साथ। तो सल्फर के साथ वहाँ पे कोएंजाइम ए, तो उससे बन जाता है वहाँ पे क्या हमारे पास, एसिटाइल कोएंजाइम ए। और ये first this step is also called, इस स्टेप को हम गेटवे स्टेप कहा कहते हैं या लिंक का काम करता है दोनों को, अ, कनेक्ट करने में, रिस्पायरेशन में। बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट, ड्यूरिंग ग्लाइकोलिसिस, जब ग्लाइकोलिसिस होता है तो वन एन ए डी, एक एन ए डी जो होता है वो कितने ए टी पीज के बराबर होता है, तो one A T P, one N A D H जो होता है वो कितने ए टी पी के बराबर होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वो बराबर होता है तीन ए टी पीज के, यानी one N A D H वो कितने ए टी पीज के बराबर होता है, तीन ए टी पीज के बराबर होगा। सो आंसर रहेगा बी पार्ट इसका, क्योंकि ग्लाइकोलिसिस के अंदर जो दो मॉलिक्यूल्स होते हैं ना एन ए डी एच के, वो फॉर्म्ड होते हैं at a time of oxidation. जब ऑक्सीडेशन होती है ग्लाई-, अ, ग्लाइसिराइड थ्री फॉस्फेट की, और, अ, जब ग्लाइस, अ, ये एक स्टेप होता है वहाँ पे, अ, ग्लाइसिराइड थ्री फॉस्फेट जो होता है वो चेंज हो जाता है किसमें, वन थ्री डाइफॉस्फोग्लाइसरेट में, और उससे छः ए टी पीज़ के मॉलिक्यूल्स बनते हैं। बाद में क्या होता है कि वो कन्वर्ट हो जाता है ए टी पी में, किसमें, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के अंदर। तो सिंपल इतना ही याद रख लेना आप कि ग्लाइकोलिसिस के अंदर एन ए डी एच जो होता है वो तीन ए टी पी मॉलिक्यूल्स के बराबर होता है। उसके बाद नेक्स्ट फिफ्टीन हमारे पास क्वेश्चन है यहाँ पे, द साइंटिस्ट दैट डिस्कवर्ड, अभी मैंने बोला कि ग्लाइकोलिसिस को तीन बंदों ने डिस्कवर किया था, उनके नाम एमडेन, मेयरहॉफ एंड परनास, तो तभी इसको E M M, E M P transport भी कहा जाता है। तो ए पार्ट रहेगा इसका आंसर, ठीक है ना। सो, इसीलिए इनको ए पार्ट। उसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट सिक्सटीन हमारे पास है। सिक्सटीन क्वेश्चन क्या है, Which of the following are the end products of the complete combustion of glucose? जब ग्लूकोज पूरी तरह से कंबशन हो जाती है उसकी, तो एंड प्रोडक्ट्स क्या बनते हैं वहाँ पे, एंड प्रोडक्ट्स क्या बनते हैं हमारे पास, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। क्योंकि जब कंप्लीट ग्लूकोज कंबशन हो जाती है उसकी, तो वहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर जो होता है एंड प्रोडक्ट्स होते हैं उसके। सेवनटीन क्वेश्चन हमारे पास, during the process of, uh, this During the process of respiration, जब RESPIRATION होती है तो which of the following is not released, क्या रिलीज नहीं होता RESPIRATION में? देखो RESPIRATION में आपको कौन सी चीज़ रिलीज नहीं होती, तो RESPIRATION में ऑक्सीजन रिलीज नहीं होता, क्योंकि RESPIRATION के लिए ऑक्सीजन चाहिए होता है, क्योंकि ये फूड के साथ मिलता है तो तभी ब्रेकडाउन होता है, तभी एनर्जी आती है। वाटर तो जो होता है वो रिलीज होता है, वहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड होता है, एनर्जी होती है, लेकिन ऑक्सीजन जो होता है वो रिलीज नहीं होता ड्यूरिंग RESPIRATION, क्योंकि ऑक्सीजन कब रिलीज होता है? जब फोटोसिंथेसिस होती है तो उस वक्त। सो 18 क्वेश्चन हमारे पास क्या है, what are the which of which of the following are the end products of complete combustion of glucose. जब ग्लूकोज पूरी तरह से कंबशन होती है तो एंड प्रोडक्ट क्या बनता है? सॉरी रिपीट हुआ क्वेश्चन, ये कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर था, भी बोला था आपको मैंने। 19 क्वेश्चन हमारे पास क्या है, what is the strategy of the plant to oxidize glucose. अगर उसको ग्लूकोज को ऑक्सीडाइज करना है तो प्लांट की जो स्ट्रैटेजी, उसका प्लान क्या रहेगा? देखो प्लांट का प्लान जो होगा हमारे पास वो होगा ऑक्सीडाइज द ग्लूकोज को वो ऑक्सीडाइज करेगा सेवरल स्मॉल स्टेप्स, यानी ग्लूकोज एक ही स्टेप में नहीं, अ, ऑक्सीडाइज हो जाएगा। फर्स्ट स्टेप, सेकंड, जैसे ग्लाइकोलिसिस होती है उसमें कितने स्टेप्स होते हैं, तो बहुत सारे छोटे छोटे स्टेप्स में जाके प्रोडक्ट बनता है। तो प्लांट जो होता है वो यूज़ करता है किसको, कैटाबोलाइज द ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स को इस तरह से कि वो, अ, पूरी, अ, एनर्जी एक साथ रिलीज नहीं करता, तो स्टेप वाइज में वहाँ पे ये इसमें ग्लूकोज ऑक्सीडाइज्ड होता है। अ, नेक्स्ट हमारे पास ट्वेंटी क्वेश्चन क्या है हमारे पास, अ, ड्यूरिंग, अ, हाँ, during the process of RESPIRATION which of the following is not released, तो वो अभी, अ, ऑक्सीजन रिलीज नहीं होता, तो ये रिपीट हो रहा है, सॉरी। अ, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, which what was the kind of the atmosphere, वो एटमॉस्फेयर कैसी थी where the cell, first cell on the planet live, जब पहली बार, अ, जो प्लेनेट पे सेल जो थे वो लाइव थे, उस वक्त की जो एटमॉस्फेयर थी वो किस तरह की एटमॉस्फेयर थी एट that time, तो उस वक्त जो एटमॉस्फेयर थी वो रिड्यूसिंग टाइप ऑफ एटमॉस्फेयर थी। क्यों रिड्यूसिंग थी? क्योंकि फर्स्ट सेल जो थे प्लेनेट, अ, पे लाइव इन द एटमॉस्फेयर, क्योंकि उस वक्त ऑक्सीजन जो था वो लैक कर रहा था, उस वक्त ऑक्सीजन नहीं था। ये चीज़ याद रखना कि जब सबसे पहले, अ, प्लैनेट पे लिविंग सेल आए तो उस वक्त ऑक्सीजन नहीं था। अ, बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म आज भी हैं जो एनारोबिक कंडीशंस में सर्वाइव करते हैं, तो ये चीज़ भी याद रखना, उससे पता चलता है। नेक्स्ट ट्वेंटी, अ, सेकेंड क्वेश्चन हमारे पास, what is the breakdown of the glucose to pyruvic acid known as. जब ग्लूकोज पायरुविक एसिड में चेंज होता है तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? अभी पढ़ा हमने, उस प्रोसेस को ग्लाइकोलिसिस बोलते हैं। सिंपल, ग्लूकोज का पायरुविक एसिड में चेंज होना उसे यही ग्लाइकोलिसिस बोलते हैं।
Where does the glycolysis take place? अभी मैंने आपको बोला था ग्लाइकोलिसिस कहाँ पे होती है, ग्लाइकोलिसिस कहाँ पे होती है, ग्लाइकोलिसिस आपकी जो होती है वो साइटोप्लाज्म में होती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है कि ग्लाइकोलिसिस कहाँ पे होती है, सेल के, सेल के साइटोप्लाज्म में होती है। Who discover the fermentation? Fermentation को सबसे पहले डिस्कवर किसने किया था? तो उनका नाम था लुईस पाश्चर। बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी, बहुत बार एसएसबी ने पूछा हुआ क्वेश्चन है कि फर्मेंटेशन को सबसे पहले डिस्कवर किया था लुईस पाश्चर ने। तो उसने क्या किया था, इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन करवाई थी ग्लूकोज की और उसको एनारोबिक कंडीशंस में रखा गया था। ये ज़्यादातर किस में होता है, प्रोकैरियोट्स में होता है और यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में। नेक्स्ट हमारे पास है what are the final product of fermentation. जब फर्मेंटेशन होती है तो उसका फाइनल प्रोडक्ट क्या बनता है, तो उसका फाइनल प्रोडक्ट आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड और इथेनॉल। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि फाइनल प्रोडक्ट फर्मेंटेशन का क्या होता है। फर्मेंटेशन का फाइनल प्रोडक्ट जो होता है वो हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड और एथेनॉल होता है। क्योंकि फर्मेंटेशन में क्या होता है, यीस्ट की बात करें तो इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन करवाई जाती है ग्लूकोज की अंडर एनारोबिक कंडीशन, जहाँ पे विदाउट ऑक्सीजन करवाया जाता है और बहुत सारी रिएक्शंस होती हैं वहाँ पे, और पायरुविक एसिड वहाँ पे किस में कन्वर्ट हो जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड और एथेनॉल में। बहुत इंपॉर्टेंट है। Next question, which of the following enzyme, इनमें से कौन सी enzyme is not used under anaerobic condition में वो एंजाइम नहीं यूज होती, वो आपके पास है पायरुवेट डिहाइड्रोजनेस। ये एंजाइम एनारोबिक विदाउट ऑक्सीजन की कंडीशन में यूज्ड नहीं होती। ये एंजाइम जो होती है पायरुविक डी कार्बोक्सिलेज की बात करें तो, एंड दूसरी एक और हमारे पास है अल्कोहल डिहाइड्रोजनेस। ये catalyse the steps of anaerobic, uh, fermentation को क्या करते हैं, कैटलाइज करते हैं। तो ये चीज़ याद रख लेना कि ये एंजाइम यूज, यूज नहीं होती एनारोबिक कंडीशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, Uh, on the oxidation of one molecule of glucose, dash dash ATPs are produced through aerobic con-, uh, respiration जो होती है with the presence of oxygen जो respiration होती है उसमें एक मॉलिक्यूल ग्लूकोज का जो होता है उससे कितने मॉलिक्यूल्स एटीपी के बनते हैं, तो वो बनते हैं हमारे पास। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा ही, वो है 38। बहुत बार ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, JKSSB में भी बहुत बार पूछा गया है कि एक मॉलिक्यूल ग्लूकोज से कितने एटीपी मॉलिक्यूल्स बनते हैं, तो वो 38 बनते हैं। Next 28 question, the process of cell respiration is carried. Cell respiration जो होती है उस प्रोसेस को कहाँ पे किया जाता है, तो 28 का आंसर रहेगा माइटोकॉन्ड्रिया में। ये चीज़ भी याद रखना, प्रोसेस ऑफ सेल रिस्पायरेशन, क्योंकि ग्लाइकोलिसिस के बाद दूसरा स्टेप जो होता है वो क्रेब्स साइकिल जो होती है वो कहाँ होती है, माइटोकॉन्ड्रिया। तो प्रोसेस ऑफ सेल रिस्पायरेशन कहाँ पे होती है, माइटोकॉन्ड्रिया में।
An important product of Krebs cycle. Krebs cycle में कौन सा प्रोडक्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है? तो वो हमारे पास होता है एटीपी, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, बहुत इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट होता है क्रेब्स साइकिल का। और लास्ट क्वेश्चन हमारे पास जो है वो है that is the product of aerobic respiration. जो एरोबिक रिस्पायरेशन है उसका जो प्रोडक्ट होता है हमारे पास वो कौन सा प्रोडक्ट होता है इनमें से, जब इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन जो रिस्पायरेशन, तो वो मैलिक एसिड होती है। बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन भी पूछा गया है कि जो एरोबिक रिस्पायरेशन है उसका प्रोडक्ट होता है मैलिक एसिड। तो यहाँ पे हमारे टॉप, अ, बेस्ट फि-, अ, थर्टी, अ, क्वेश्चन जो थे वो रिस्पायरेशन इन प्लांट पे कंप्लीट होते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है ट्रांसपोर्ट इन प्लांट, उस पर हम क्वेश्चंस लाएंगे जो ऑलरेडी पूछे गए एग्जाम में। इस तरह से आपका जो टॉपिक है वो रिवाइज भी हो जाएगा साथ साथ, और आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो प्रीवियस एग्जाम में थे वो भी कवर हो जाएंगे। और बाद में इसकी पीडीएफ जो होगी आपको Telegram channel पे मिल जाएगी। सो जो भी इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहा है वो सबसे पहले सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस करे, और कोई भी नई नोटिफिकेशन आएगी उसका नया वीडियो अपलोड होगा उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। सो मिलते हैं कल। ओके, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।